Hello guys, welcome back, welcome to eye care taker. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं headache के बारे में, सर दर्द के बारे में। आजकल डेली लाइफ में बहुत सारे पेशेंट आ रहे हैं हमारे पास भी जिनको headache की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, जिनका headache ठीक नहीं होता। पहले तो जो headache होता था वो ज़्यादा थर्टी एज प्लस वालों को होता था, क्योंकि जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती है, हमारी बॉडी ग्रो करती है, हमारा शरीर थोड़ा वीक होता जाता है। आफ्टर थर्टी, आफ्टर फोर्टी हम देखते हैं कि हमारा शरीर कमज़ोर होता जाता है। जो हमारे बॉडी में पावर, हमारी बॉडी में ताकत ट्वेंटी, टेन और ट्वेंटी फाइव तक एज होती है, एज में होती है, वो बाद में नहीं होती। तो पहले तो पेशेंट जो आते थे headache वाले बहुत टाइम पहले, वो ज़्यादातर थर्टी फोर्टी वाले आते थे, पर आजकल का जो काम है, ऑनलाइन क्लासेस हो गई हैं, फ़ोन पे बच्चों का इतना काम हो गया है कि बच्चों को भी headache की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा फेस करनी पड़ रही है। साथ ही जिन लोगों का वर्क फ्रॉम होम काम चलता है, उन लोगों को भी headache की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा फेस करनी पड़ती है। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं headache के क्या-क्या cause होते हैं, क्यों लोगों को headache बहुत ज़्यादा हो रहा है, क्या वीकनेस की वजह से हो रहा है या फिर कोई अदर cause है या फिर चश्मे की वजह से हो रहा है। तो आज की वीडियो में बात सिम्टम और कैसे headache को ठीक करें, पूरा इसका treatment अच्छे से बात करते हैं।
कॉजेज सारे
अब cause के बारे में, headache के क्या-क्या cause आ रहे हैं। पहले हम बात करते हैं कि आजकल जो बच्चे ऑनलाइन क्लासेस ले रहे हैं या फिर जो लोग वर्क फ्रॉम होम काम कर रहे हैं उनके बारे में। उनका क्या हो गया, आजकल पूरे दिन ऑनलाइन काम करते हैं, ऑनलाइन स्ट्रेन उनकी आंखों पे पड़ता है। अगर उनकी आंखों में उनके कोई भी चश्मे का नंबर है, जैसा कि हम देखते हैं कि जिन पेशेंट को सिलेंड्रिकल नंबर होता है यानी एक्सेस वाला नंबर होता है, नंबर दो तरह के होते हैं, एक स्फेरिकल एक सिलेंड्रिकल। स्फेरिकल में कोई एक्सेस नहीं होती, वो सिंपल माइनस और प्लस का नंबर होता है। पर अगर हम देखें सिलेंड्रिकल नंबर तो वो एक ऐसा नंबर होता है जो एक एक्सेस पर होता है, जिसमें हमारे सर में दर्द होता है अगर किसी पेशेंट को वो वाला नंबर है और वो चश्मा यूज़ नहीं कर रहा। तो आप भी डॉक्टर के पास जाके अपनी आंखें चेक कराइए। अगर आपको डिजिटल डिवाइसेस पर काम करते हुए headache हो रहा है तो कहीं आपके भी चश्मे का नंबर सिलेंड्रिकल तो नहीं है या फिर आपको भी चश्मे की ज़रूरत करें।
साथ ही बात तो नहीं।
जैसे जैसे डेली लाइफ में लोग गो की डाइटिंग डाइट ऐसी हो गई है, वो जंक फूड ज़्यादा खाते हैं, अच्छी डाइट नहीं लेते, विटामिन ए, विटामिन ई, ये सारी विटामिन्स की कमी होती है, तो उसकी वजह से हमारी आँख में मसल्स होती हैं, आपको पता होगा, मसल्स में वीकनेस होने की वजह से भी बहुत सारे बच्चों को, बहुत सारे लोगों को headache का सामना करना पड़ रहा है। तो अपनी हेल्थी डाइट रखिए, अच्छा खाइए पिए, जिससे आपकी headache की समस्या ना हो, आपकी मसल्स में ताकत बनी रहे। साथ ही अगर आपका चश्मे का नंबर सिलेंड्रिकल है या फिर आपका कोई चश्मे का नंबर कुछ है तो उसको आप यूज़ करें, जिससे आपको headache की समस्या फेस ना करनी पड़े।
बात करें सीनियर सिटीज़न की, बात करें बड़े लोगों की, उन लोगों में headache की ज़्यादा प्रॉब्लम क्यों आती है? उन लोगों में अगर प्लस का नंबर है, चश्मे का नंबर है, तो बहुत सारे केसों में चश्मे की नंबर्स की वजह से भी headache होता है। या फिर जैसे 40 प्लस वालों की बात करें, जो लोग पास का काम करते हैं, पास का काम करने में उनको स्ट्रेन पड़ रहा होता है, उनके चश्मे का नंबर आ चुका होता है पर वो लोग चश्मा यूज़ नहीं कर रहे होते हैं, जिसकी वजह से उनकी मसल्स में वीकनेस होती है और वो लोग जब पास का काम करते हैं तो उनकी आंखों में दर्द, उनको headache होता है। तो पहले अपने डॉक्टर के पास जाके ये कंफर्म कर लें कि आपको चश्मे का नंबर है या नहीं है, या फिर कोई treatment आपको लेना चाहिए जिससे आपकी मसल्स में ताकत आ जाए और आपको अगर सर या आंखों में दर्द हो रहा है तो वो रिकवर।
साथ ही हो जाए वो ठीक।
बीपी वाले पेशेंटों को भी बहुत बार headache होता है। बहुत लोग सोचते हैं कि headache किस वजह से हो रहा है। अगर आपको headache बहुत ज़्यादा सीवियर हो रहा है, सुबह उठते ही headache हो रहा है, तो आप भी अपने नियर बाई किसी भी डॉक्टर के पास जाके अपना बीपी ज़रूर चेक कराएं। बहुत सारे केसेस में बीपी ज़्यादा बढ़ने की वजह से भी headache होता है। अगर आपका भी बीपी बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है तो कभी आपका पैरालाइज ना हो जाए, आपकी बॉडी में और कोई हार्मफुल इफेक्ट ना आ जाए। तो इसलिए अगर आपको headache बहुत ज़्यादा सीवियर होता है, किसी भी टाइम हो जाता है, तो नियर बाई डॉक्टर के पास जाके अपना बीपी जरूर।
बात करें माइग्रेन
माइग्रेन की, माइग्रेन इस टाइम बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। माइग्रेन पे मैं अपनी प्रॉपर वीडियो डालूंगा। माइग्रेन की वजह से भी बहुत लोगों को headache हो रहा है, पर पहले डायग्नोस कर लें, खुद से अपना treatment ना करें कि मुझे माइग्रेन है, मेरे तो आधे सर में दर्द होता है। तो ये चीज़ पहले कंफर्म कर लें कि आपका जो सर दर्द है वो बीपी की वजह से है, नंबर की वजह से है या फिर माइग्रेन की वजह से। पहले डॉक्टर के पास जाएं, प्रॉपर डायग्नोस कराएं, उसके बाद ही कोई treatment चलाएं। बात करते हैं साथ ही आपको क्या treatment लेना चाहिए अगर आपके सर दर्द हो रहा है तो। अगर आपके चश्मे का नंबर आता है या फिर कुछ ऐसा होता है तो आप चश्मे का नंबर पहनिए, यूज़ करिए, जिससे आपकी आंखों पे। साथ ही अगर बात करें खाने की, तो खाने में आप कैरेट वगैरह ले सकते हैं, हेल्थी फूड ले सकते हैं, आप ग्रीन वेजिटेबल्स, कलर फ्रूट्स, ये सारी चीज़ें थोड़ा अपनी डाइट में ज़्यादा करिए, इनका सेवन ज़्यादा करिए, जिसकी वजह से आपकी बॉडी में हार्मफुल इफेक्ट ना हो, आपकी बॉडी में जो ताकत है, आपकी नसों में ताकत है वो बनी रहे और आपको headache ज़्यादा फेस।
साथ स्ट्रेन ना साथ ही अगर ना करना पड़े।
आप लोग सुबह एक्सरसाइज नहीं करते, योगा वगैरह नहीं करते, तो ये चीज़ भी आप अपनी डेली लाइफ में ज़रूर लाइए, जिसकी वजह से आपको माइग्रेन, इन सारी चीज़ों को होने का, बीपी होने का ये सब खतरा कम हो जाता है। बीपी वैसे जेनेटिक होता है, पर अगर आप अपनी हेल्थ को अच्छा रखेंगे, सुबह वॉक करेंगे तो आपको बहुत सारे उसके फ़ायदे होंगे। कोलेस्ट्रॉल, लिपिड प्रोफाइल, ये सारी चीज़ों से आप बचे रहेंगे। तो अपनी डाइट को अच्छा रखें, साथ ही एक्सरसाइज करें, ये सारी चीज़ें अपनी डेली रूटीन में फॉलो करें। साथ ही अगर आपकी मसल्स में वीकनेस है तो आप डॉक्टर से दवाई भी ले सकते हैं। So thank you for watching my video. Migraine के ऊपर मैं अपनी प्रॉपर वीडियो अलग बनाऊंगा और वो मैं अपलोड जरूर करूंगा। Thank you for watching my video, please like and subscribe.